हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस है हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिग्नल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायर शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फिंगर्स काफ़ी थिक हैं, जिसकी वजह से काफ़ी अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना नेटिव के भीतर रहता है। साथ ही साथ आप यहाँ पर देखेंगे कुछ खड़ी रेखाएं इनकी सभी फिंगर्स के लोअर एंड मिडल फैलेंजेस के ऊपर नजर आ रही हैं। ऐसी रेखाओं का होना नेटिव को बहुत ही मिलनसार स्वभाव का बनाता है। ऐसे व्यक्ति की नेचर काफ़ी अच्छी रहती है। अगर हम लंबाई की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी तर्जनी उंगली यानी इंडेक्स फिंगर बहुत अच्छी लेंथ में है, बिल्कुल थिक और काफ़ी स्ट्रेट यह फिंगर। इस तरह की तर्जनी उंगली का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की नॉलेज काफ़ी अच्छी रहेगी। ऐसे व्यक्ति की लीडरशिप क्वालिटीज भी बहुत अच्छी रहती हैं, दूसरों को रास्ता दिखाने वाली पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है। अगर हम शनि की बात करें तो बिल्कुल स्ट्रेट और बहुत अच्छी लंबाई में इनकी शनि फिंगर नजर आ रही है और इस तरह की शनि फिंगर का होना दर्शाता है कि नेटिव बहुत ही मेहनती नेचर का रहेगा। एक डिसिप्लिन्ड पर्सनैलिटी, एक न्यायप्रिय और अनुशासन प्रिय टाइप की नेचर ऐसे व्यक्ति की रहती है और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में काफ़ी अच्छी तरक्की कर पाने में ऐसे व्यक्ति कामयाब रहते हैं। अगर हम सूर्य फिंगर की बात करें तो बिल्कुल स्ट्रेट, बहुत अच्छी लंबाई में लगभग इनकी सूर्य फिंगर इनकी तर्जनी के इक्वल पहुंचती हुई नजर आ रही है, जिसकी वजह से नेटिव की क्रिएटिविटी का लेवल काफ़ी स्ट्रांग रहता है। जिन लोगों की सूर्य फिंगर लंबी होती है ऐसे व्यक्ति काफ़ी क्रिएटिव नेचर के होते हैं, काफ़ी अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती हैं और एक बहुत अच्छा सोशल सर्कल बना पाने में भी ऐसे नेटिव कामयाब रहते हैं। लेकिन यह फिंगर अगर अधिक लंबाई में हो तो नेटिव रिस्क टेकर टाइप की पर्सनैलिटी हो सकता है। जीवन में रिस्क लेने की रुचि ऐसे व्यक्ति की अधिक रहती है और कई बार तो अपनी धन की इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी ऐसे व्यक्ति रिस्क ले बैठते हैं, अपने धन को ऐसी जगहों पर इन्वेस्ट कर देते हैं जहाँ पर लॉस की संभावनाएँ हों, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, ऐसी चीज़ों में भी अपने धन को ऐसे व्यक्ति लगा सकते हैं। अगर हम इनकी मरकरी फिंगर की बात करें तो बहुत अच्छी लंबाई में मरकरी फिंगर, सूर्य फिंगर का जो टॉप फैलेंज है वहाँ तक लेंथ में पहुँचती हुई नजर आ रही है, जिसकी वजह से नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स काफ़ी अच्छे रहते हैं। साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमन भी स्ट्रांग रहता है जिनकी मरकरी फिंगर अच्छी लंबाई में हो। पूर्वानुमान लगाने की क्षमता ऐसे व्यक्ति की बहुत बेहतर होती है। मरकरी फिंगर अच्छी लेंथ में हो तो नेटिव की कैलकुलेशंस काफ़ी अच्छी होती हैं। ऐसे व्यक्ति हिसाब किताब के मामले में अच्छे रहते हैं और काफ़ी अच्छी पूर्वानुमान की क्षमता इनकी देखी जा सकती है। यहाँ पर आप देखेंगे मरकरी फिंगर और सूर्य फिंगर के बीच में गैप बनता हुआ नजर आ रहा है, जिसकी वजह से नेटिव काफी इंडिपेंडेंट स्वभाव का रहता है। ऐसे व्यक्ति अपनी मनमर्जी के मालिक होते हैं, जो काम करने की ठान लेते हैं उसको कर कर ही दम लेते हैं। थोड़ा जिद्दी टाइप का स्वभाव इस तरह के गैप की वजह से रहना पॉसिबल है। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनकी सभी माउंट्स को, उसके बाद हम इनकी सभी रेखाओं को भी देखेंगे। यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की एक रेखा बनकर सामने आती है, जिसमें आप देख सकते हैं कोई भी माउंट यहाँ पर ज्यादा लो सेट होता हुआ नजर नहीं आ रहा। इवन इनका जो मरकरी माउंट का एरिया है काफी उठा हुआ है और हाथ में मरकरी रेखा यानी कि बुध की जो रेखा है वो मौजूद है। आपको दिखाना चाहूंगा, इस रेखा की हम बात कर रहे हैं और यह मरकरी माउंट है। जिन लोगों का यह एरिया उभरा हुआ होता है ऐसे व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमेन और कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छे रहते हैं। इस रेखा का हाथ में होना नेटिव को काफी स्ट्रॉन्ग कैलकुलेशंस देता है। ऐसे व्यक्ति अगर जॉब में भी चले जाते हैं वहां पर भी अपनी स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेशन स्किल्स की वजह से बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं और अगर बिजनेस में जाते हैं तो वहां पर तो और भी बेहतर रिजल्ट्स ऐसे व्यक्ति को अपने अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स की वजह से मिलते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे कुछ खड़ी रेखाएं आपको नजर आएंगी इनके मरकरी माउंट के ऊपर। इस तरह की खड़ी रेखाओं को हीलिंग लाइंस कहा जाता है और जिन लोगों की हथेली पर ऐसी हीलिंग लाइंस मौजूद होती हैं ऐसे व्यक्ति किसी ना किसी तरह से दूसरों की मदद करते रहते हैं। अपने शब्दों से, अपने कर्मों से, अपनी सलाह या कंसल्टेशन से लोगों की प्रॉब्लम्स को दूर करने की क्वालिटी ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती है। बहुत अच्छी हीलिंग क्वालिटीज ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती हैं और ऐसे नेटिव बहुत अच्छे सलाहकार बन सकते हैं। अगर हम इनके सूर्य पर्वत की बात करें तो आप देखेंगे सूर्य पर्वत का जो एरिया है दबता हुआ नजर आ रहा है और सूर्य माउंट अगर दब रहा हो तो नेटिव को ज़्यादा यश नहीं मिल पाता। ऐसा व्यक्ति दूसरों के लिए कितना भी काम कर ले, दूसरों की कितनी भी मदद कर ले, बदले में कोई एप्रिसिएशन, कोई रिवार्ड नहीं मिल पाता। लेकिन यहाँ पर एक सूर्य रेखा आप देख पाएँगे अच्छी लेंथ में, लगभग यहाँ से शुरू होती हुई है सूर्य रेखा। इस तरह की सूर्य रेखा हाथ में जो माइंड लाइन के ऊपर से शुरू हो रही हो, लगभग 50 की एज के बाद नेटिव को अच्छे रिज़ल्ट देती है। 50 वर्ष की एज के बाद ऐसा व्यक्ति समाज में बहुत अच्छी पहचान बना पाने में कामयाब हो जाता है। आप यहाँ पर देखेंगे इस एरिया में क्रॉस का चिन्ह बनता हुआ नज़र आएगा। यह जो एरिया रहता है, यहाँ पर अगर क्रॉस का चिन्ह हो तो इसे मिस्टिक क्रॉस का नाम दिया जाता है और जिन लोगों की हथेली में इस तरह का मिस्टिक क्रॉस बनता है, ऐसे व्यक्ति की सिक्स सेंस यानी कि छठी इंद्री सक्रिय रहती है। आने वाली घटनाओं का पूर्वाभास ऐसे व्यक्ति को बाखूबी हो जाता है और यहाँ पर क्रॉस बनने से अगर नेटिव किसी अकल्ट साइंस को सीखने की कोशिश करे तो वो भी सीख सकता है। जैसे एस्ट्रोलॉजी है, पामिस्ट्री है, टैरो कार्ड्स, वास्तु जैसी चीजें, इनमें इनकी रुचि काफी अधिक देखी जा सकती है। शनि की बात की जाए तो आप यहाँ पर देखेंगे शनि माउंट का एरिया बिल्कुल फ्लैट है, जिस वजह से जीवन में मेहनत रहेगी। लेकिन आप यहाँ पर देखेंगे हाथ में अच्छी शनि रेखा मौजूद है। यहाँ से शुरू होने वाली यह रेखा कुछ इस तरह से शनि माउंट तक, और यहाँ पर आकर यह रेखा डबल होती हुई और एक बिल्कुल स्ट्रेट और स्पष्ट शनि रेखा आपको इनके शनि पर्वत के ऊपर नजर आएगी। ऐसी रेखा अगर बिल्कुल स्पष्ट हो तो नेटिव की ओल्ड एज काफी अच्छी रहती है। ऐसे व्यक्ति के पास ओल्ड एज में भी इनकम के सोर्सेस बने रहते हैं और ऐसा व्यक्ति एक कंफर्टेबल ओल्ड एज को एंजॉय करता है। इस रेखा का वेवी होना जीवन में थोड़े उतार चढ़ाव देता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ रेखाएँ इनकी भाग्य रेखा को टच करती हुई, जिसकी वजह से नेटिव को थोड़े अप्स एंड डाउन्स का सामना भी अपने जीवन में करना पड़ सकता है। आप यहाँ पर देखेंगे इन रेखाओं की मदद से यहाँ पर मनी ट्रायंगल की फॉर्मेशन हो रही है। भले ही कुछ रेखाएँ थोड़ी धुंधली पड़ रही हैं, जैसे यह रेखा आपको हल्की सी धुंधली नजर आएगी और इवन इनकी मरकरी लाइन भी भाग्य रेखा के मुकाबले थोड़ी धुंधली। अगर यह रेखाएँ और भी डार्क हो जाती हैं तो यह मनी ट्रायंगल और भी अच्छे रिजल्ट देगा। जबकि इस तरह का मनी ट्रायंगल किसी भी तरह की रेखाओं से बन रहा हो, नेटिव को अच्छा धन संचय करने में हेल्प करता है। ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में धीरे-धीरे कर कर काफी अच्छी वेल्थ जनरेट कर पाने में और जमा कर पाने में कामयाब हो जाता है। अगर हम बात करें इनके गुरु पर्वत की तो आप यहाँ पर देखेंगे गुरु पर्वत यहाँ पर हल्का सा लो सेट होता हुआ, जिस वजह से परिवार की तरफ से मिलने वाले सुखों में थोड़ी कमी रह सकती है, लेकिन यह माउंट आपको उठा हुआ भी नजर आएगा, जिसकी वजह से बहुत ही नॉलेजेबल पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की रहती है। इस माउंट पर आपको कुछ इस तरह की बारीक रेखाएँ नजर आएँगी। यह रेखाएँ बहुत ही अच्छी मानी जाती हैं। इन रेखाओं को प्रोग्रेस लाइंस कहा जाता है और जिन लोगों के हाथ पे ऐसी प्रोग्रेस लाइंस मौजूद होती हैं, ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में बहुत अच्छी तरक्की कर पाने में ज़रूर कामयाब होते हैं। अगर हम बात करें इनकी लाइन ऑफ़ हार्ट की तो आप यहाँ पर देखेंगे हार्ट लाइन कुछ इस तरह से स्ट्रेट चलती हुई, बहुत ही हल्की रेखा से यहाँ पर वी सिंबल भी बन रहा है, जिसकी वजह से नेटिव अच्छी तरक्की कर पाने में कामयाब रहते हैं। लेकिन अगर यह चिन्ह होने के बावजूद भी इंसान गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से धन कमाने की कोशिश करने लगे तो यह चिन्ह बिल्कुल विपरीत रिज़ल्ट देता है और नेटिव को जीवन में लॉसेस का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए जिनके हाथ पर भी यह चिन्ह होता है, उन्हें हमेशा ये सजेस्ट करता हूँ कि ईमानदारी के रास्ते पर चलते रहें, ईमानदारी के तरीके से धन कमाते रहें तो आपके जीवन में बहुत अच्छी तरक्की ज़रूर होगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं, इनकी हार्ट लाइन काफ़ी अच्छी है, कोई मेजर इशू हार्ट लाइन में नज़र नहीं आ रहा, कुछ हल्की सी यहाँ पर शैलो होती हुई जो माइनर इश्यूज़ ब्लड प्रेशर जैसी कोई दिक्कत इनको दे सकती है, कोई मेजर प्रॉब्लम यहाँ पर हार्ट की लाइन के ज़रिए नज़र नहीं आ रही। अगर हम माइंड लाइन की बात करें तो आप देखेंगे माइंड लाइन आगे चलकर झुकती हुई और थोड़ी धुंधली होती नज़र आ रही है, जिस वजह से नेटिव की मेमोरी थोड़ी सी कमज़ोर हो सकती है ओल्ड एज में चलकर, क्योंकि यह रेखा, इस रेखा का इस तरह से नीचे की तरफ़ झुकना ओवर इमेजिनेशन को इंडिकेट करता है। ऐसे व्यक्ति काफ़ी कल्पनाशील होते हैं, काफ़ी अधिक सोचने वाले, जिस वजह से थोड़ा स्ट्रेस या तनाव का सामना भी नेटिव को अपने जीवन में करना पड़ सकता है। अगर हम बात करें इनकी लाइन ऑफ़ लाइफ की तो आप देखेंगे इनकी जो लाइफ लाइन है यहाँ पर डबल होती नज़र आ रही है, जो एक स्पोर्टिव लाइन के साथ साथ चलती हुई इस तरह की जीवन रेखा आपको नज़र आएगी। और साथ साथ एक अंदर की तरफ़ और रेखा जो उसको सपोर्ट करती है, इस तरह की रेखा को मंगल की रेखा भी कहा जाता है, जिस वजह से एनर्जी एंड स्टेमिना तो अच्छा रहता है, लेकिन थोड़ा अग्रेसिव नेचर का भी ऐसा व्यक्ति रहता है। यह रेखा होने से प्रॉपर्टी के मामले में नेटिव लकी रहते हैं, अच्छी प्रॉपर्टी अपने जीवन में बना पाते हैं। इस रेखा को काटने वाली कुछ बारीक रेखाएँ भी आपको नज़र आएँगी जो माइनर हेल्थ इशू को इंडिकेट करती हैं, लेकिन ओवरऑल देखा जाए तो इनकी एज लंबी रहने वाली है, लगभग 80 के आसपास की एज को ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में एंजॉय करता है। और यह रेखा के अंत में यहाँ पर आकर आपको कुछ बारीक रेखाओं से फ़िश की आकृति बनती नज़र आएगी। ऐसा फ़िश का सिंबल राहु और केतु एक्सिस पे जब बनता है तो यह इंडिकेट करता है कि नेटिव को जीवन में कई बार अचानक धन लाभ होंगे। इस तरह का चिन्ह होना दर्शाता है कि नेटिव को जीवन में लंबी दूरी की यात्राएँ करने का मौका भी मिलेगा और साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति को इनहेरिटेंस के ज़रिए या इंश्योरेंस के ज़रिए धन लाभ हो सकता है। अब देख सकते हैं यहाँ पर इनका शुक्र पर्वत का जो एरिया है काफ़ी उठा हुआ है, लेकिन यहाँ पर काफ़ी सारी रेखाएँ मौजूद हैं जो एक दूसरे को क्रॉस करती हुई भी आपको नजर आएंगी। इनकी वजह से फैमिली लाइफ में थोड़ी दिक्कतें रह सकती हैं, लेकिन ओवरऑल ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में हर तरह की सुख सुविधाओं को भी एंजॉय करता है। आप चंद्र पर्वत को देखेंगे तो आपको यहाँ पे नजर आएगा कुछ बारीक रेखाएं नीचे की नीचे से ऊपर की तरफ उठती हुई। इस तरह की बारीक रेखाएं लंबी दूरी की यात्राएं, फॉरेन ट्रैवल्स को भी इंडिकेट करती हैं, लेकिन मून का एरिया यहाँ से हल्का से वीक होता हुआ भी, जिस वजह से थोड़ी एंग्जाइटी की दिक्कत का सामना भी नेटिव को अपने जीवन में करना पड़ सकता है। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।